Hi guys, आज हम पढ़ेंगे class 4 NCERT English book unit 5th के chapter first don't be afraid of the dark का पार्ट 2। सो, इसमें एक और पोएम हमें दी हुई है, उसको भी पढ़ लेते हैं। If you keep on going and never stop, अगर आप हमेशा आगे बढ़ते रहेंगे और कभी भी रुकेंगे नहीं, you can keep on going, you can make it to the top. और तो आप चलते रह सकते हैं और आप अपने आप को ऊंचाइयों तक पहुंचा सकते हैं। Life is full of mountains, some are big and some are small. जो हमारी ज़िंदगी है वो पहाड़ों से भरी हुई है, कुछ पहाड़ बड़े हैं और कुछ छोटे हैं। But if you don't give up you can overcome the them all. और लेकिन अगर आप हार नहीं मानते तो आप उन सबको पार कर सकते हैं। So keep and going, try not to stop. इसलिए हमेशा चलते रहिए, कभी भी रुकने की कोशिश मत कीजिए। When you keep on going you can make it to the top. क्यों अगर आप चलते रहेंगे हमेशा तो आप खुद को ऊंचाइयों तक पहुंचा सकते हैं। फिर से देख लेते हैं। इसमें कहा है कि अगर आप हमेशा चलते रहेंगे और कभी रुकेंगे नहीं तो आप हमेशा चलते रह सकते हैं और अपने आप को ऊंचाइयों तक पहुंचा सकते हैं। जो ज़िंदगी है वो पहाड़ों से भरी हुई है, कुछ बड़े हैं कुछ छोटे हैं, लेकिन अगर आप हार नहीं मानते तो आप इन सब को पार कर सकते हैं। तो इसलिए चलते रहिए और कभी भी रुकने की कोशिश मत कीजिए। और जब आप हमेशा चलते रहते हैं, चलते रहेंगे तो आप अपने आप को ऊंचाइयों तक पहुंचा सकते हैं।
अब हमारे पास इसकी एक्सरसाइज है। What is the poem about? जो पोएम है वो किस बारे में है? The poem tell us about the fear of darkness and how to overcome that fear. जो पोएम है वो हमें बताती है अंधेरे के डर के बारे में और इस डर को कैसे ख़त्म किया जाए उसके बारे में। What happens when the day is over? जब दिन ख़त्म हो जाता है तो क्या होता है? When the day is over the moon and stars shine in the night. जब दिन बीत जाता है तो चांद और जो स्टार्स सितारे होते हैं वो चमकते हैं। What does the earth do when the day is over? जो अर्थ है, जो पृथ्वी है, वो क्या करती है जब दिन दिन ख़त्म हो जाता है? The earth rests when the day is over. What does the poet want to do at night? The poet wants us to be friends at night. जो यानी जो कवि हैं वो क्या चाहते हैं हमसे रात के बारे में? यानी जो कवि हैं वो हमसे चाहते हैं कि हम रात को अपना दोस्त बनाएं। Are this sentences true और false? A poet tell the child to be afraid when it is dark. क्या जो कवि हैं वो आपको अंधेरे से डरने के लिए कहते हैं? नहीं, ये तो गलत है, false. The poet says that stars will always shine at night. कवि कहते हैं कि जो स्टार्स हैं, जो सितारे हैं, वो हमेशा रात में चमकते रहेंगे। True. The poet tells the child to think of friends after it is dark. जो पोइट हैं वो कहते हैं कि अपने दोस्तों के बारे में सोचिए जब अंधेरा हो जाता है। True.
यहाँ पर आपको ये वर्ड्स जॉइंट करके ब-, वर्ड्स बनाने हैं और यहाँ आपको अपोजिट वर्ड्स को फिल करना है। नेक्स्ट क्या है? Are you afraid of the dark? Why? क्या आप भी अंधेरे से डरते हैं? क्यों? Yes, I am afraid of the dark because I can't see anything when it is dark. हाँ, मैं भी अंधेरे से डरता हूँ या डरती हूँ क्योंकि जब अंधेरा हो जाता है तो मुझे कुछ भी दिखाई नहीं देता। What do you do when it is dark? आप क्या करते हैं जब डा-, अंधेरा हो जाता है? I call my mother when it is dark. मैं तो अपनी माँ को बुलाता हूँ या बुलाती हूँ जब अंधेरा हो जाता है। नेक्स्ट क्या है? What is the word that starts with T, rhyme with seas and means to playfully make fun of? So आपको एक वर्ड बनाना, वर्ड बताना है जो कि टी से स्टार्ट होता हो और सीज का राइमिंग हो। ये है टीज। नेक्स्ट क्या है? इमेजिन लाइफ विदाउट सन। आप कल्पना कीजिए कि हमारा जीवन सूरज के बिना कैसा होगा। There would be no life on the earth. अगर सूरज नहीं होगा ना तो अर्थ पर, पृथ्वी पर जीवन ही नहीं होगा। What are the things that may happen if there is no sunlight? कौन-कौन सी चीज़ें होंगी जो सनलाइट के ना होने पर होंगी ही नहीं। फॉलोइंग थिंग्स मे हैपन, ये चीज़ें होंगी, पॉइंट में आप लिखेंगे। क्लाइमेट विल बिकम कोल्ड, यानी जो क्लाइमेट है वो ठंडा हो जाएगा। Moonlight and stars will continue to shine, और जो चांदनी है और जो सितारे हैं वो चमकते ही रहेंगे। जब सूरज ही नहीं होगा तो वो चमकेंगे ही। Those who are afraid of darkness will become frightened forever, और जिनको अंधेरे से डर लगता है वो तो हमेशा डरते ही रहेंगे क्योंकि सब, सब पूरा अंधेरा अंधेरा हो जाएगा ना। In the absence of sunlight electrical light will become necessary for everyone. और सनलाइट के एब्सेंस में जब सनलाइट नहीं होगी, जो इलेक्ट्रिकल लाइट होगी वो सबके लिए नेसेसरी हो जाएगी, सबके लिए ज़रूरी हो जाएगी। सो, यहाँ पर आपका चैप्टर फिनिश होता है। एंड अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई तो हमारे वीडियो को लाइक और चैनल को subscribe करें। Thanks for watching.